होते हैं। निरक्षर का मतलब है जिसे अक्षर का ही ज्ञान ना हो, और अनपढ़ का मतलब होता है कि जिसे अक्षर का तो ज्ञान है लेकिन विषय वस्तु का ज्ञान नहीं है। तो ये कैसे थे? निरक्षर थे। इन्हें विषय वस्तु का तो ज्ञान था लेकिन अक्षर का ज्ञान नहीं था, यानी ये व्यक्ति ना तो कुछ पढ़ सकते थे लिखा हुआ, ना कुछ लिख सकते थे। कुल मिलाकर ये थी, ये अपनी हम उम्र पर आए। हम उम्र का मतलब जो एज होती है 20 से 25-30 साल वाली, उसमें हर आदमी अपने आप में बादशाह होता है। ये भी बादशाह थे, निरक्षर थे, वैसे बुद्धिमान थे, बस अक्षर का ज्ञान नहीं था, किसी भाषा का ज्ञान नहीं था। आराम से जैसे मदमस्ती मौज मस्ती करते हैं बच्चे, ऐसे ही कर रहे थे। इनकी भी लाइफ बड़ी मस्त चल रही थी दोस्तों के साथ। लव लाइफ भी शुरू हुई, इन्हें प्यार भी हुआ, एक लड़की से प्यार हुआ। जब इन्हें प्यार होने लगा तो खुलेआम जैसे फिल्मों में शाहरुख खान चलता है, ऐसे ही लड़की के साथ इश्क निभा रहे थे। चलते जा रहे थे, आनंद गाने गाते थे, घूमते थे सबके सामने। और ऐसा समाज में पहली बार हो रहा था पूरी दुनिया में कि खुलेआम एक लड़का और लड़की सड़कों पर घूम रहे हैं, बात कर रहे हैं। ये बात राजा को पता चली। वहां के राजा को बड़ा क्रोध आया, हमारी समाज को, हमारी संस्कृति को खराब किए जा रहे हैं। सुकरात को पकड़वाया, अरेस्ट किया, बंदी बनाया और सीधा राजा के पास भेज दिया। जैसे ही राजा के पास सुकरात गए, बोले इसे पकड़ो और इसमें सौ कोड़े बरसाओ। सुकरात ने कहा हमारी गलती क्या है? बोले आप बीच गलियों में इश्क कर रहे थे, ये तुम्हारी गलती है, इससे गलत समाज पर प्रभाव जाता है। सुकरात ने कहा मनुष्य स्वतंत्र है और आप हमें कैसे रोक सकते हैं? हम कोई जबरन तो नहीं कर रहे थे, प्रेमिका थी हमारी, उसे कोई दिक्कत ना है तो तुम्हें दिक्कत का है? और पहली बार राजा के सामने, पहली बार राजा के सामने कोई प्रश्न कर रहा है, जिस राजा के सामने कोई आंख उठाकर नहीं देख सकता था, वो पहली बार प्रश्न कर रहा है। उसे कोई डर ही नहीं है सुकरात को। राजा को सबसे पहला दुख तो इस बात का लग रहा था कि हमारे सामने बोल कैसे रहा है, और दूसरा हमारी बात की अवज्ञा कर रहा है। राजा को फिर क्रोध आया, बोले ऐसे तो सब स्वतंत्र हो जाएंगे। तो इन्होंने कहा मनुष्य इस जीवन में चराचर में बिल्कुल स्वतंत्र है। राजा ने कहा तुमसे किसने कहा? बोले हमारे माता पिता ने कहा, जब हमारा जन्म हुआ था तभी कह दिया था बेटा तुम स्वतंत्र हो, हम स्वतंत्र हैं, हम कुछ भी कर सकते हैं। राजा को बड़ा क्रोध आया, दो तीन साल तक जेल में डाल दिया, इनकी प्रेमिका को मार डाला। कहानी में ट्विस्ट तो आता ही है ऐसा थोड़ा बहुत, तभी तो फिल्में बनती हैं, तभी तो आदमी इंतकाम देता है। बस सुकरात को जैसे ही जेल से रिहा हुए निकल कर गए तो उनके दिमाग में फिलोसफी ने जन्म लिया।
वो एक फिलोसफर बने, एक दार्शनिक बने, एक थिंकर बने, विचारों को बदलने वाले बने। उन्हें लिखने का ज्ञान नहीं था, उन्हें पढ़ने का ज्ञान नहीं था, लेकिन उनके दिमाग में जो शब्द हुआ करते थे वो बड़े जबरदस्त हुआ करते थे। फिर तो ये क्या करते थे, जैसे ही निकलकर आए बाहर, समाज के बहुत से लोग बैठे हैं, वहां जाकर राजा के बारे में बताने लगे। एक आदर्श राजा, एक आइडल किंग कैसा होना चाहिए। एक आदर्श राजा ऐसा होना चाहिए, राजा पब्लिक का, प्रजा का नौकर होता है, प्रजा के दिए हुए टैक्स से उसका धन चलता है, उसकी सेना चलती है, उसका राजस्व चलता है। राजा को प्रजा के बारे में सोचना चाहिए, एक राजा कैसा होना चाहिए, एक राज्य कैसा होना चाहिए। ये ऐसी बातें करते रहते थे। लोग इन्हें अनपढ़ समझते थे, निरक्षर समझते थे। लोग इनसे कहते थे पागल आदमी राजा के बारे में बोलता है, फांसी पर लटका देगा, अभी मार खा के आया है। ये बोलते थे, हजारों लोगों के बीच जाकर बोलते थे, लोग इन्हें फटकारते थे, बोले क्यों मरना चाहता है, रहने दे, लेकिन ये मानते नहीं थे, ये बोलते जाते थे। इस पूरी भीड़ में, इतनी बड़ी भीड़ में बस एक लड़का था जो इनकी बातों को ध्यान से सुनता था, जो पढ़ा लिखा था। ये जो जो उपदेश देते थे, ये जो जो भाषण देते थे, जो जो स्पीच देते थे, उन स्पीचों को वो लड़का एक किताब में लिख रहा था। वो समझता था कि ये बहुत अच्छी बात बोल रहे हैं, दुनिया में क्रांति होने वाली है। वो लड़का उनको लिखता रहता था। पता है कभी कभी एक क्वेश्चन आता है, किसने कहा था इस दुनिया का सबसे विद्वान व्यक्ति मैं हूं? लोगों ने कहा कैसे, कैसे हो भैया विद्वान? क्योंकि मुझे कुछ नहीं आता। ये सुकरात ने ही कहा था, क्योंकि मैं कुछ जानता ही नहीं। किसने, ये क्वेश्चन कई बार रिपीटेड हुआ है। किसने कहा था? सुकरात ने कहा था इस दुनिया का सबसे विद्वान व्यक्ति मैं हूं, इंटेलिजेंट मैं हूं, क्योंकि मुझे कुछ नहीं आता। ये बोलते थे, ये बोलते थे। वो जो लड़का था, इनका शिष्य जो था, वो उन किताबों में लिखता रहता था, इनके बातों को, इनकी फिलॉसफी को वो लिखता था। वो लड़का कोई और नहीं था, इन्हीं का शिष्य था, जिसे हमने क्या कहा, प्लेटो यानी प्लूटो। क्या नाम दिया? प्लूटो। जब सुकरात की मृत्यु हुई, सुकरात की मृत्यु होने के बाद प्लूटो जो इनका शिष्य था, इसने एक पुस्तक लॉन्च कर दी, एक पुस्तक पब्लिश कर दी, प्रकाशित कर दी, जिस पुस्तक का नाम जो दिया वो दिया द रिपब्लिक। कौन सी बुक दी? The Republic. ये पुस्तक किसने दे दी? प्लूटो ने। और जैसे ही ये पुस्तक प्रकाशित हुई पूरे यूनान में, लोगों ने जब इसको पढ़ा, इसके प्रभाव को समझा, इनकी बातों को समझा, तब सुकरात के बारे में लोगों को पता चला कि वो कोई इंसान नहीं था, वो तो एक भगवान का अवतार था जिसने पूरी दुनिया को एक मार्ग दिखाया। इन बातों को आगे बढ़ाने के लिए प्लूटो ने ही एक एकेडमी खोली, जिस एकेडमी का नाम था द एकेडमी। ये सब एथेंस में थी। ये सब क्वेश्चन आते हैं कि द एकेडमी किसने खोली थी? प्लूटो ने। और क्यों खोली थी? इस सुकरात के विचारों को लोगों को पढ़ाने के लिए, समझाने के लिए।
The academy खोल दी। और एक और खास क्वेश्चन कैसे आता है, ये क्लास कांस्टेबल से अपर लेवल तक की होगी, तुम चिंता ना करिए। हम दो लोग जीएस पढ़ाएंगे, ऐसा नहीं एक आदमी कवर नहीं कर पाता है। तुम्हारे इसमें कुछ बच्चे हैं जो 45 दिन वाली क्लास में थे, ये हैं, कई लोग हैं। हमने पूरी कोशिश की थी, हम दोनों टीचर्स ने, कि हम 45 दिन में, हमने बहुत कवर अप भी कराया था और आपने पेपर में भी देखा था। और हम यही अब करें, अब हमारे पास समय भी है पांच छह महीने का तो सरकार ने बोला है, बाकी अभी फेक न्यूज आ रही है कि जून में एग्जाम है, ऐसा कुछ है नहीं अभी। तो हमारे पास समय होगा, हम दो टीचर्स जीएस यहाँ पढ़ाएंगे इस बैच में। ये बैच का कोई भी संघर्ष 1.0, 2.0, 3.0 जितने भी बैच बनेंगे सब में हम दोनों ही जीएस पढ़ाएंगे, तो हम कवर अप कर लेंगे, तो हम अच्छे से पढ़ाएंगे, अभी हमारे पास टाइम है। और ये क्लास का मोटिव जो होगा, या आप कोई बुक उठाकर देखिए या पेपर उठाकर देखिए, वो कांस्टेबल से अपर तक जाएगा। आप चाहे <clears throat> एसआई का एकदम दीजिएगा। टाइम से आया करो बेटा, जल्दी बैठो, हो जाओ, इधर हो जाओ, बैठ जाओ, बैठ जाओ जल्दी फटाफट। सुनिए अब ध्यान से बात को। जब इन्होंने ये एकेडमी खोली, जिस एकेडमी का नाम था the academy, ये एकेडमी खोल दी। और उस एकेडमी, जैसे जैसे मान लीजिए हमारा कौटिल्य एकेडमी है, कौटिल्य कंपटीशन अकेडमी लिखा हुआ है, तो आगे लिखा हुआ है the Kautilya academy, sir का फोटो वोटो और इसके बारे में जो फैसिलिटी है, फैकल्टी है, उन सबके बारे में जो लिखा हुआ है। ऐसे ही जो एकेडमी खोली थी the academy, उसके बाहर एक बोर्ड लगा दिया था। सिविल सर्विस में प्रश्न पूछा था, और ये आज का प्रश्न नहीं पूछा, आज से लगभग पंद्रह साल पहले पूछा था। पंद्रह साल पहले पूछा गया क्वेश्चन सिविल सर्विस का आज कांस्टेबल में भी बन जाता है। क्वेश्चन ये आया था, प्लूटो द्वारा स्थापित the academy के बोर्ड पर क्या दिशा निर्देश लिखे हुए थे? ऑप्शन, इस एकेडमी में वही छात्र प्रवेश ले सकते हैं जिन्हें अंग्रेजी का ज्ञान हो। दूसरा ऑप्शन, इस एकेडमी में वही छात्र प्रवेश ले सकते हैं जिन्हें गणित का ज्ञान हो। तीसरा, इस एकेडमी में वही छात्र प्रवेश ले सकते हैं जिन्हें विज्ञान का ज्ञान हो। और इस एकेडमी में वही छात्र प्रवेश ले सकते हैं जिन्हें पॉलिटी का ज्ञान हो। आंसर क्या होगा इसका? किसका ज्ञान हो? पॉलिटी का। गलत, इसमें है मैथ का ज्ञान हो। वहां मैथ का एक अक्षर नहीं पढ़ाया जा रहा, जोड़ घटाव कुछ नहीं पढ़ाया जा रहा, प्लस माइनस से कोई मतलब नहीं है। वहां पूरी चीज क्या पढ़ाई जाएगी बेटा? पॉलिटी पढ़ाई जाएगी। लेकिन बोर्ड पर आगे क्या लिखा था? इसमें वही छात्र प्रवेश ले सकते हैं जिन्हें किसका ज्ञान हो? पॉलिटी का ज्ञान हो। उसका किसका? गणित का। ऐसा माना जाता था कि प्लूटो मानते थे कि जो बच्चे मैथमेटिक्स में होशियार होते हैं उनके लिए कोई भी सब्जेक्ट कठिन नहीं हो सकती, इसलिए उनके अंदर ये रीजनेबल चीजें होनी चाहिए। तो आप सुनिएगा, अगर क्वेश्चन आए दुनिया में, दुनिया में पॉलिटी का जनक किसे कहा जाता है, तो आप आंसर क्या करेंगे? सुकरात। मैं क्वेश्चन ही बना रहा हूं तुम्हारे सामने। पॉलिटी का जनक किसे कहा जाता है? फादर ऑफ पॉलिटी, क्या करेंगे? सुकरात। सुकरात का शिष्य कौन बना? प्लूटो। और जब ये प्लूटो एकेडमी पढ़ा रहा था, इसी एकेडमी में इनका एक शिष्य पढ़ता था जो आगे जाकर किस नाम से जाना गया? अरस्तु।
किसके नाम से जाना गया? अरस्तु। अरस्तु प्लूटो का शिष्य था। सीधा सीधा प्रश्न आ सकता है, अरस्तु के गुरु का नाम क्या था? प्लूटो के गुरु का नाम क्या था? सुकरात एक निरक्षर व्यक्ति था। सुकरात क्या था? निरक्षर था। द एकेडमी किसने खोली? प्लूटो ने। द रिपब्लिक पुस्तक का लेखक कौन है? प्लूटो। और अरस्तु क्या था? इनका शिष्य था। जब प्लूटो की मृत्यु हो जाती है तो इनके बाद इसकी एकेडमी को कौन चलाता है? अरस्तु। और इस अरस्तु ने अपनी चीजें ही बदल दी और एक पुस्तक लिखी, द पॉलिटिक्स। कौन सी पुस्तक लिखी? इन्होंने एक पुस्तक लिखी जिस पुस्तक का नाम था द पॉलिटिक्स. और दुनिया में एक नई सब्जेक्ट ने जन्म लिया जिसे आप कहते हैं राजनैतिक विज्ञान। क्या कहते हैं? जिसे आप कहते हैं पॉलिटिकल साइंस। क्या कहते हैं? पॉलिटिकल। तो आप क्या कहेंगे? Father of polity Socrates, father of political science. Answer क्या करेंगे? अरस्तु। हो जाएगा आंसर? नहीं होगा। अगर आए पॉलिटी का पिता किसे कहा जाता है? सुकरात को। और राजनीतिक विज्ञान पॉलिटिकल साइंस का पिता किसे कहा जाता है? तब आपका आंसर क्या होगा? अरस्तु। ये तीनों ऐसे फिलोसफर थे जिन्होंने दुनिया को एक मार्ग दिखाया, जिन्होंने दुनिया को राजा से लड़ना सिखाया, अपने अधिकारों के लिए लड़ना सिखाया। लेकिन अभी कहानी बहुत अधूरी थी, इतना आसान नहीं था। समय समय पर नए नए फिलोसफर आते रहे, अपने विचारों से, अपने थिंक से इन थिंकर्स ने बहुत बड़ा काम किया। एक नाम मैंने यहां क्या लिखा है? राज्य। इस राज्य के बारे में हर फिलोसफर ने अलग-अलग तरीके से बात की, लेकिन हिंदुस्तान भी कभी इन आयामों में पीछे नहीं रहा। हिंदुस्तान में भी एक बड़े फिलोसफर हुआ करते थे जिन फिलोसफर का नाम था कौटिल्य। क्या नाम था? जिन्हें आप प्रेम से चाणक्य भी कहते हैं। क्या कहते हैं? चाणक्य के बारे में थोड़ी सी बात समझते हैं। चाणक्य का वास्तविक नाम विष्णुगुप्त हुआ करता था। क्या नाम था? तक्षशिला विश्वविद्यालय, जो इस पूरी सृष्टि का, इस पूरी दुनिया का सबसे प्राचीन विश्वविद्यालय था, ओल्डेस्ट यूनिवर्सिटी। तक्षशिला विश्वविद्यालय में एक छात्र हुआ करते थे, वहीं से पढ़े और पढ़ने के बाद वहीं पर प्रोफेसर बन गए। तक्षशिला विश्वविद्यालय में ही पॉलिटिकल साइंस डिपार्टमेंट के प्रोफेसर बने। इनका नाम हो गया आचार्य चाणक्य। क्या नाम हो गया? जब इस पूरे देश में नंदवंश का शासन हुआ करता था और एक अत्याचारी शासक घनानंद शासन किया करता था, तब इस देश को बदलने के लिए और इस देश को अखंड भारत बनाने के लिए एक शिक्षक ने जब कमान उठाई, जैसे तुमने देखा 23 तारीख का संघर्ष, जब इस उत्तर प्रदेश में अत्याचार देखने को मिला इन 50 लाख लोगों के साथ, तो इन शिक्षकों ने ही कमान उठाई।
और जब शिक्षक कोई कमान उठाता है ना तो दुनिया बदल जाती है। आप समझिए, शिक्षक से बड़ा कोई दुनिया में है नहीं। हमारे भी शिक्षक रहे हैं। आप सोचकर देखिए, जिस एग्जाम को आप देकर आए थे, सत्रह और अठारह तारीख को एग्जाम देकर आए, किसी का बहुत अच्छा हुआ, किसी का थोड़ा कम हुआ, लेकिन लोग प्रसन्न थे कि हाँ पेपर अच्छा हुआ। और उसके पेपर से निकलकर बाहर नहीं आ रहे कि आपको कितनी अच्छी न्यूज मिली, पूरी दुनिया को झकझोर दिया उसने। बच्चों डिमोशन में चले गए, बहुत से बच्चे सुसाइड करने लग गए, बच्चे यहाँ पर रो रहे हैं। एक लड़की थी, वो आकर उसे लड्डू खिलाया हमने कि ले तेरा पेपर बहुत अच्छा हुआ है। उसके आधा घंटे में पता चलता है कि पेपर आउट हो गया, वो रोने लग गई। अभी खुश थी, अब रो गई। क्या करें, ऐसे बहुत से बच्चे थे। अगर ये टीचर प्रेरणा उठाते और लखनऊ के इको गार्डन में ना जाते तो शायद हम दोबारा से ऐसे बैठे होते, बस कर्म पर रो रहे होते और एक बात निश्चित हो जाती, पैसे दो नौकरी लो। लेकिन एक बार दोबारा से हमारे अंदर एनर्जी आई, तुम्हारे अंदर भी आई और हमारे अंदर भी आई। संघर्ष के लिए कौटिल्य ने ही इस दुनिया में भारत का एक नया नाम रोशन करने के लिए अपने अस्त्र शस्त्र उठाए और अपने शिष्य, जिसका नाम क्या था, चंद्रगुप्त मौर्य, के साथ मिलकर नंद वंश का अंत कर दिया और एक नया वंश मौर्य वंश आया था भारत में। ये इतिहास की बातें हैं। और जब कौटिल्य मगध एम्पायर के, मगध साम्राज्य के प्रधानमंत्री बने, सेनापति बने और एक अच्छे एडवाइजर बने, और तब इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी जिस पुस्तक का नाम था अर्थशास्त्र। कौन सी पुस्तक लिखी थी इन्होंने? इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी जिस पुस्तक का नाम क्या था? अर्थशास्त्र। और अर्थशास्त्र जैसे ही पूरी दुनिया में पब्लिश्ड हुई, तब पूरी दुनिया को इस फिलोसफर ने सबसे अच्छा बताया कि वास्तव में राज्य क्या होता है। राज्य के बारे में तो सब लोगों ने बताया, लेकिन एक अच्छे राज्य की परिभाषा अगर किसी ने दी तो वो किसने दी? कौटिल्य ने। और किस पुस्तक में दी? बात समझ में आई? अब हम अपनी बात शुरू करते हैं यहां से आगे। ये थोड़ा सा बेसिक चीजें थी, याद रखेंगे, दोबारा सुन लीजिएगा। दुनिया में राज्य के बारे में, राजा के बारे में, प्रजा के बारे में बताने वाला पहला व्यक्ति कौन था? पॉलिटी के बारे में बताने वाला पहला व्यक्ति कौन था? इसीलिए पॉलिटी का पिता किसे कहा जाता है? राजव्यवस्था का जनक किसे कहा जाता है? सुकरात के शिष्य का क्या नाम था? क्या नाम था? क्या नाम था? इसकी एकेडमी का नाम क्या था? The academy. क्या नाम था? इसकी एक पुस्तक थी द रिपब्लिक। क्या नाम था? The Republic. और इसका भी एक शिष्य हुआ जिसका नाम क्या था? क्या नाम था? और इसकी पुस्तक का नाम था द पॉलिटिक्स. क्या था? और इसलिए पॉलिटिकल साइंस का जनक किसे कहा जाता है? अरस्तु को। अगर राजनीति का जनक कहा जाता है सुकरात को, राजनीतिक विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? अरस्तु को कहा जाता है। और भारत के भी एक फिलोसफर हुए जिनका नाम क्या था? कौटिल्य, जिन्हें आप क्या नाम से भी जानते हैं? चाणक्य के नाम से भी जानते हैं। इन्होंने भी एक पुस्तक लिखी जिस पुस्तक का नाम क्या था? देखो, अर्थशास्त्र को क्या बोलते हैं? अर्थशास्त्र का मतलब होता है इकोनॉमिक्स।
कभी कभी क्वेश्चन आता है अर्थशास्त्र में क्या लिखा हुआ है, अब तुम्हारे दिमाग में आएगा अर्थशास्त्र इकोनॉमी है तो GDP, GNP, NNP, monetary policy, dollar, रुपया, येन, रूबल, ये लिखा हुआ होगा, इसी के बारे में होगा, इकोनॉमी के बारे में लिखा नहीं। इसमें पूरी बात जो लिखी है वो किसकी लिखी हुई है? राजनीति की। किसके बारे में उल्लेख है इस पूरी पुस्तक में? सिर्फ किसका उल्लेख है? पॉलिटी का। बात क्लियर? देखते हैं हमारे कौटिल्य जी क्या कहते हैं। इन्होंने कहा था एक होगा हमारे पास क्या? राज्य। कौटिल्य के अनुसार राज्य की क्या परिभाषा है, आपके प्रश्न पेपर में आती भी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। राज्य क्या होता है, आपसे पूछेगा राज्य क्या है, तो कभी भी राज्य का मतलब यहां ना तो उत्तर प्रदेश से है, ना मध्य प्रदेश से है, ना हरियाणा से है, ना पंजाब से है। भारत के 28 राज्यों में से किसी से भी राज्य का कोई मतलब नहीं है। यहां राज्य का मतलब है समग्र देश से, राज्य का मतलब है भारत से, राज्य का मतलब है अमेरिका से, राज्य का मतलब है जापान से, राज्य का मतलब है चाइना से, राज्य का मतलब होता है पूरे देश से। किससे होता है? आप राज्य का मतलब यहां भारत के राज्यों से बिल्कुल भी नहीं समझेंगे। एक समय हुआ करता था जब लोग देश को देश कहते ही नहीं थे, वो देश को क्या कहते थे? राज्य कहते थे। क्या कहते थे? देश तो एक नया नाम है, कंट्री तो एक नया नाम है, पहले स्टेट ही हुआ करता था, राज्य हुआ करता था। कौटिल्य ने भी कहा कि अगर मैं राज्य कह रहा हूं तो इसका तुरंत मतलब समझ जाना मैं किसके बारे में बात कर रहा हूं, देश के बारे में बात कर रहा हूं। कौटिल्य ने कहा था कि एक अच्छा राज्य क्या हो सकता है। अगर हम कौटिल्य के अकॉर्डिंग देखें, कौटिल्य के अनुसार देखें, तो कौटिल्य ने कहा था अगर आपको राज्य बनाना है तो आपके पास चार पिलर होना बहुत जरूरी है। कितने पिलर होना जरूरी है? कितने पिलर होना जरूरी है? चार। अगर इन चार में से एक भी पिलर हटा दिया गया वो राज्य हो ही नहीं सकता। वो क्या नहीं हो सकता? राज्य। अगर आपको राज्य बनाना है तो आपके पास कितने अंग होने चाहिए? बोलो जरा, कितने अंग होने चाहिए? चार। और चार में से अगर एक भी हटा दिया वो राज्य राज्य नहीं हो सकता। जैसे देखिएगा, हमने पूछा जी सर बताइए कौन से चार अंग हैं कौटिल्य जी से, उन्होंने कहा पहला अंग होगा भूभाग। क्या होगा? बोलो जरा, पहला क्या होगा? भूभाग का मतलब समझ रहे हैं ना, जमीन, धरती। आप मुझे बताइए, आप देश बनाने जा रहे हैं, आप राज्य बनाने जा रहे हैं, आपके पास जमीन होनी चाहिए कि नहीं चाहिए? आपके पास बिना भूमि के राज्य बना लेंगे? अरे भाई साहब, राज्य बनाएंगे जल में बनाएंगे या आसमान में बनाएंगे या हवा में बनाएंगे या पेड़ पौधों पर बनाएंगे? कहां बनाएंगे? जमीन पर। कौटिल्य से हम डायरेक्ट बात कर रहे हैं, सर बताइए हमें देश बनाना है, हमें देश बनाना है, हमारे देश का नाम होगा कौटिल्य देश।
हमें देश बनाना है, वो अंग बताइए। कौटिल्य ने कहा बेटा सुनो, ज्यादा तनाव में मत ना आइए, आपके पास सबसे पहले जमीन होनी चाहिए और उस पर अधिकार सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा होना चाहिए, किसी और का नहीं। हमने कहा ठीक है सर, बहुत जमीन है हमारे पास, बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर भारत का एरिया है, ये जमीन ही तो है। उन्होंने कहा क्षेत्रफल है? मैंने कहा है। ठीक है, एक अंग कंप्लीट हो गया हमारा है। बोला ये जो जमीन है, ये जो भूभाग है, इस पर रहने के लिए चाहिए पॉपुलेशन। क्या चाहिए? क्या चाहिए? आप बताइए, आप राजा बने हैं और राजा बने हैं, जनसंख्या तुम्हारे पास है नहीं, तो तुम काय बात के राजा भाई? राजा किससे समझ में आएगा राजा? मैं एक अध्यापक हूं, मैं कैसे मानूं मैं अध्यापक हूं? मेरे सामने स्टूडेंट बैठे होंगे तभी तो मैं अपने आप को अध्यापक बनाऊंगा। या कह दूं कोई स्टूडेंट है ही नहीं मेरे सामने, मैं अब आराम से यहां पर स्टेज पर खड़ा हूं, I am a teacher. भाई काय का टीचर है तो इनको पढ़ाएगा? ये अजैविक चीजें दिखाई दे रही हैं, अबायोटिक चीजें दिखाई दे रही हैं, मैं इनको थोड़ी पढ़ाऊंगा। मैं टीचर तब माना जाऊंगा जब मेरे सामने स्टूडेंट बैठे होंगे, जो मुझे सुन रहे होंगे, जो मुझे समझ रहे होंगे, मेरी फीलिंग्स को समझ रहे होंगे, मैं उनकी फीलिंग्स को समझ रहा हूंगा। आप राजा बन रहे हैं, कम से कम राजा कहने वाला तो कोई होना चाहिए। आप राजा बन गए, जनसंख्या है नहीं, तो पशुओं पर शासन करोगे, जानवरों से कहोगे, गधे से कहोगे, शेर से कहोगे, उधेड़ देगा शेर तो उल्टा तुम्हें ही। समझ रहे हैं कि नहीं? क्या चाहिए तुम्हें? क्या चाहिए? हमने कहा कौटिल्य जी कैसी बात कर रहे हैं, हम तो दुनिया में प्रथम है जनसंख्या में, नहीं है? बोला पॉपुलेशन की चिंता मत करो, इंडिया अगर किसी में सबसे आगे गया है तो इसी में तो गया है। बोले बहुत जनसंख्या है हमारे पास। बोले वेरी गुड। तीसरा बताइए। बोले अगर तुम्हारे पास जनसंख्या है तो इस जनसंख्या को कंट्रोल करने के लिए गवर्नमेंट चाहिए। क्या चाहिए? क्या चाहिए? सरकार। क्या चाहिए? सरकार। आप बताइए, अगर हमारे देश में सरकार ना होती, हमारे देश में एडमिनिस्ट्रेटिव ना होता, प्रशासन ना होता, तो हम हम नहीं रहते। आप मानिए, तुम तुम नहीं रहते, कोई और कोई और नहीं रहता। आज जो ये देश चल रहा है ना, ये सरकार के अकॉर्डिंग ही चल रहा है। और हम अगर अपने अकॉर्डिंग चलने लग जाएं, हम खुद अपने आप को प्राइम मिनिस्टर समझने लग जाएं, तो देश कैसे चल जाएगा? हर आदमी की अलग थिंक है। ये तो कानूनी है जो सब समान विचारों को एक साथ लेकर चल रहा है। हम तो आज भी सरकार की ना मानते, बताओ मानते हो? सरकार ने कहा यहाँ थूकना मना है, बोले वहीं थूकेंगे चाहे कुछ भी हो जाए। मानते हैं? अरे जुर्माना ही तो देना है, दे देंगे, पर मानेंगे नहीं। फिर भी बहुत से लोग हैं, सरकार ने मना किया है तो नहीं थूकेंगे, कुछ तो मान रहे हैं ना। सरकार ने रेड बत्ती लगा रखी है, बोले जब तक ये लाल रहेगी ना तब तक कोई क्रॉस नहीं करेगा। बोले हाँ करेगा नहीं, दिया एक्सीलेटर पार, चालानी तो भरना है भर देंगे, पर सरकार को फायदा। बोले बेटा कोई बात ना, चार सौ पांच सौ रुपया तो आए।
अगर हमें सरकार का डर ना हो तो गांव में, शहर में रोज लड़ाई झगड़े हो, रोज किसी के जब मन आए जब 315 का निकाले और ठोक दे। लेकिन डर है अगर किसी को मार दिया तो वो तो मर गया, लेकिन हम नहीं जिंदा रहेंगे, जेल में रहेंगे, 50 साल रहेंगे, 10 साल रहेंगे, आजीवन का। फिर तो आदमी अपने इस देश को कंट्रोल कौन कर रहा है सच में, वो कौन कर रही है? सरकार। इसलिए किसी भी देश को नियंत्रित करने के लिए क्या चाहिए? अगर सरकार है तो सरकार पूर्ण प्रभुत्व संपन्न होनी चाहिए, यानी स्वतंत्र होनी चाहिए, इंडिपेंडेंस होनी चाहिए। कैसी होनी चाहिए? संप्रभुता होनी चाहिए। संप्रभुता का मतलब है जिसके पास संप्रभुता, खुद ही प्रभु है, खुद ही क्या है? प्रभु। प्रभु मतलब भगवान है। संप्रभुता होनी चाहिए, यानी कि वो स्वतंत्र होनी चाहिए। स्वतंत्र का मतलब है ऐसा देश की सरकार जो अपने निर्णय लेने में खुद सक्षम हो, वो कैसी सरकार कहलाती है? जो अपनी देश की सीमाओं के अंदर, अपनी देश की सीमाओं के बाहर सब प्रकार के निर्णय स्वयं लेती हो, वो देश की सरकार कैसी कहलाती है? स्वतंत्र कहलाती है, संप्रभुत्व कहलाती है। बताओ, मोदी जी जब कोई निर्णय लेते हैं क्या किसी दूसरे देश से पूछते हैं? बताओ जरा। सर्जिकल स्ट्राइक की किसी से पूछा? धारा 370 हटाई किसी से पूछा? जीएसटी लगाई किसी से पूछा? नोटबंदी की किसी से पूछा? आज जो कर रहे हैं किसी से पूछ रहे हैं? भाई साहब बाहर की तो बात क्या करते हो, भारत के लोगों से ना पूछते? पूछते हैं? बताओ, नोटबंदी जिस समय 8 तारीख को हुई थी, 8 नवंबर 2016 में हुई थी, रात को 8 बजे हुई थी ना, सात बजकर उनसठ मिनट तक भी किसी को नहीं पता था कि नोटबंदी होने वाली है। अपना ही तो निर्णय था। धारा 370 जब हटी थी 5 अगस्त को 2019 में, तो किसी को खुद वहां के राज्यपाल जो था सत्यपाल मलिक, उनको तक नहीं पता था। वहां के मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री थे महबूबा मुफ्ती, वो महबूबा थी, उन्होंने एक दिन पहले इंटरव्यू दिया था कश्मीर को लेकर, क्योंकि वहां राष्ट्रपति शासन लगा हुआ था। उन्होंने कहा था केंद्र सरकार कश्मीर पर तुरंत स्पष्ट निर्णय दे, वो क्या करना चाहती है, कुछ तो बड़ा कर रही है केंद्र सरकार, हमें तुरंत दे। अगर धारा 370 से हाथ लगाया तो खून की नदियां बहेंगी कश्मीर में, ऐसा बोल दिया उन्होंने। किसी को नहीं पता था क्या होने वाला है। दूसरे दिन 11 बजे राज्यसभा जैसे ही चली, अमित शाह आते हैं और वो कहते हैं आज से धारा 370 खत्म। आप बताइए मुझे, किसी से पूछा उन्होंने? पाकिस्तान से पूछा? कश्मीर के लोगों से नहीं पूछा जो धारा 370 से अपना जीवन यापन करते थे? किसी से कुछ पूछा? क्योंकि हमारे यहाँ पर जो डेमोक्रेसी, हमारा लोकतंत्र है, वो कैसा है? स्वतंत्र है। तो किसी भी देश के लिए कितने अंग होना जरूरी है? बोलो जरा।
नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन, नंबर चार। अगर इनमें से एक भी हटा दिया वो राज्य राज्य, वो राज्य राज्य। अब मुझे बताओ क्या भारत देश है? भारत राज्य है, है कि नहीं? भारत के पास क्षेत्रफल नहीं है, भारत के पास जनसंख्या नहीं है, भारत के पास सरकार नहीं है, भारत की सरकार स्वतंत्र नहीं है, तो क्या है भारत? क्या है भारत? अगर मैं पूछूं तुमसे कि 15 अगस्त 1947 से पहले क्या भारत देश था? क्या भारत देश था? नहीं था। भारत देश नहीं था। बोले सर क्यों नहीं था? क्यों? क्योंकि भारत के पास क्षेत्रफल था, क्षेत्रफल, जनसंख्या थी, लेकिन सरकार, सरकार कहां की थी? ब्रिटिश सरकार थी। किसका शासन था भारत में? अंग्रेजों का। किसका शासन था? तो भारत नहीं था। फिर भारत क्या था? भारत था औपनिवेशिक भारत। क्या था भारत? औपनिवेशिक भारत। क्वेश्चन आ गया, आजादी से पहले भारत क्या था? आप क्या कहेंगे? कॉलोनॉजी बोलते हैं इसे। क्या था? औपनिवेशिक। अगर यह प्रश्न आया औपनिवेशिक का शाब्दिक अर्थ क्या है, दिमाग घूम गया। ये शब्दावली है पॉलिटी की। What is mean of this? औपनिवेशिक का शाब्दिक अर्थ क्या है आपसे पूछ लिया, क्या कहोगे? बहुत आसान है। औपनिवेशिक का शाब्दिक अर्थ होता है एक ऐसा देश जिस देश की इकोनॉमी, जिस देश की अर्थव्यवस्था किसी दूसरे देश के हाथों संचालित हो और उसमें भी उसी देश को फायदा हो, वो देश क्या कहलाता है? जैसे भारत, भारत को कौन चला रहा था? कौन चला रहा था? और फायदा भी किसका हो रहा था? तो भारत क्या था? औपनिवेश। मेरी बात समझ में आया? जिसके पास ये चार पिलर होते हैं वो क्या कहलाता है? राज्य। वो क्या कहलाता है? देश। क्वेश्चन आ सकता है कौटिल्य के अनुसार निम्न में से कौन सा एक राज्य का हिस्सा नहीं है। तीन इनमें से दे देगा, चौथा कोई और नाम दे देगा। आपको कितने नाम याद रखने हैं? चार। यही क्या है बेटा? राज्य। यही क्या है? राज्य। अभी भी नहीं समझ में आया? नहीं आया? और सुनो कैसे, जब तक समझ में ना आए आगे ना बढ़ना हमें। उदाहरण के तौर पर देखिएगा, 1947, 1947 में देश आजाद हुआ और भारत का एक हिस्सा हुआ करता था तिब्बत। क्या हुआ करता था? भारत के नॉर्थन पॉइंट में है तिब्बत। 1947 में भारत से अलग हुआ तिब्बत, स्वतंत्र बन गया था तिब्बत। भारत की तरह आजाद हुआ था, पाकिस्तान की तरह आजाद हुआ था, बांग्लादेश की तरह बना था, म्यांमार की तरह बना था।
जैसे ही भारत से अलग हुआ, तीन साल ही आनंद में रह पाया, अपने जीवन में सही कर पाया था। 1950 आते आते चाइना ने अटैक कर दिया। इतना छोटा सा तिब्बत, इतने अच्छे लोग वहां के, वो बौद्ध धर्म को मानते हैं, बौद्ध धर्म के लोग बड़े अहिंसावादी होते हैं, वो वायलेंस से दूर रहते हैं, ना किसी को मारते हैं ना किसी को बुरा कहते हैं, वो अच्छे लोग होते हैं। लेकिन इस दुनिया में, इस कलयुग में अच्छे लोगों की जरूरत कहाँ है, ये चाइना ने साबित कर दिया था। 1950 आते आते ही, 1950 आते आते ही इस तिब्बत पर कब्जा कर लिया। किसने कर लिया? चाइना। तिब्बत उनके कब्जे में आ गया। तिब्बत पर जहां भारत जैसा देश आजाद हुआ था, वहीं तिब्बत जैसा छोटा देश क्या बन गया? गुलाम। लेकिन उस समय पूरी दुनिया में चर्चा का विषय कोई बना हुआ था तो वो भारत था, और भारत के सबसे प्रमुख व्यक्ति थे जिनका नाम था महात्मा गांधी, जिन्होंने भारत में इंडियन नेशनल मूवमेंट चलाए, भारत के राष्ट्रीय आंदोलन चलाए, उससे पूरी दुनिया ओतप्रोत थी। तिब्बत के लोगों में भी यही साहस था कि अभी आजाद हुए उन्हें कुछ ही दिन हुए थे, उन्होंने कहा कि महात्मा गांधी के विचारों पर चलेंगे, और वो अपनी आजादी के लिए महात्मा गांधी की तरह आंदोलन करने लगे। लेकिन इन आंदोलनों का सबसे ज्यादा नेतृत्व कर रहे थे दलाई लामा। कौन कर रहे थे? ये दलाई लामा तिब्बत के रहने वाले थे, उस समय युवा हुआ करते थे, ये नेतृत्व कर रहे थे दलाई लामा, बड़े अहिंसावादी तरीके से, जैसे महात्मा गांधी प्रोटेस्ट करते थे ऐसे ये कर रहे थे, ना किसी को मारते थे, ना किसी को गाली देते थे, ना उल्टा बोलते थे, जाते थे और बड़े प्यार से करते थे। 1950 से लेकर उन्नीस सौ उनसठ तक 9 वर्ष तक इन्होंने इतना प्रोटेस्ट किया, चाइना का इतना विरोध किया कि पूरे तिब्बत को अपने साथ ले लिया। ऐसा लगने लगा था कि तिब्बत में एक गांधी ने जन्म ले लिया है जिसका नाम क्या होगा? दलाई लामा। उनसठ आते आते चाइना को यह सबक मिल चुका था और चाइना समझ गया था कि अगर दलाई लामा को नहीं रोका गया तो ये दूसरा महात्मा गांधी जन्म ले लेगा और तिब्बत को छोड़ना पड़ेगा। ब्रिटिश गवर्नमेंट की चाहे कितनी भी बुरी पॉलिसी थी, लेकिन एक अच्छी पॉलिसी थी कि अगर कोई अहिंसावादी तरीके से आंदोलन कर रहा है तो उसे मारते नहीं थे, जेल में डाल देते थे। अगर कोई हिंसा कर रहा है, जैसे भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव, चंद्रशेखर आजाद, ये सब, बटुकेश्वर दत्त, अशफाक उल्लाह खान, इन लोगों ने बॉम्ब फेंका, लोगों को मारा, ये किया वो किया, गोली मारी, उन लोगों को फांसी पर लटकाया जाता था। लेकिन अगर कोई प्रोटेस्ट कर रहा है, कोई विरोध कर रहा है और बड़े प्यार से कर रहा है, धरना देकर कर रहा है, तो वो कुछ नहीं कहते थे, बस जेल में डाल देते थे उन्हें। चाइना ने सोचा अगर इसे सिर्फ जेल में डाला गया तो फिर तो और बड़ा गांधी बन जाएगा ये, एक काम करो इसे फांसी पे लटका दो, कहानी खत्म करो, दूसरा कोई दलाई लामा जन्म नहीं लेगा। और आदेश दे दिया। दलाई लामा को जब पता चला कि मुझे मारने वाले हैं, तो ये कैसे भी अपने लोगों के द्वारा बचकर भारत में आ गए। भारत में आए, हिमाचल प्रदेश में एक स्थान पड़ता है धर्मशाला। कौन सा स्थान है? ये दुनिया का सबसे बड़ा ऊंचा, सबसे ऊंचाई पर स्थित क्रिकेट का ग्राउंड है धर्मशाला। याद रखना, ये क्वेश्चन आ सकता है, दुनिया का सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित क्रिकेट का ग्राउंड कौन सा है? धर्मशाला है। यहाँ क्रिकेट होते भी तो हैं।
यहां पर आए और यहां पर रहने लगे। उस समय भारत और चाइना बहुत अच्छे मित्र होते थे। नेहरू जी कहते थे चीनी हिंदी भाई भाई। उन्नीस सौ उनसठ में क्वेश्चन आया है ये भी, ये कब भारत आया था दलाई लामा, और आज भी भारत में है। 1959 में दलाई लामा भारत आ गए। जैसे ही भारत आए, भारत में आकर भारत सरकार ने इन्हें जगह दे दी, आप आराम से रहिए। इनका संरक्षण किया हमने, इन्हें प्रोटेक्शन दिया, सुरक्षित कर दिया, भारत में रहने लगे। लेकिन ये भारत में रहकर भी भारत से ही ऐसे क्रियाकलापों को जन्म देते रहे कि तिब्बत के लोगों में उग्रता जगने लगी और वो चाइना का विरोध करते रहे। चाइना को पता चल गया कि इन तिब्बत के लोगों को उकसा रहा है तो वो कौन है? दलाई लामा। और उन्हें पता चल गया वो कहाँ है? भारत। उन्नीस सौ उनसठ से लेकर साठ आ गया और साठ से लेकर इकसठ आ गया और इकसठ में चाइना ने भारत को धमकी दे दी, या तो दलाई लामा को छोड़ दीजिएगा नहीं तो युद्ध के लिए तैयार हो जाओ। भारत ने कहा हमने हमेशा से सत्य का साथ दिया और तुम तो क्या, हमने बारह सौ साल गुलामी सही है, लेकिन हम सत्य से अडिग नहीं, हम हटे नहीं, अडिग रहे। हम दलाई लामा को नहीं छोड़ेंगे, हम इन्हें अंतिम सांस तक इनकी सुरक्षा करेंगे। और इसका परिणाम यह हुआ कि 1962 में हमें चाइना से क्या लड़ना पड़ा? युद्ध। उन्नीस सौ बासठ में भारत चाइना युद्ध हुआ और इस युद्ध में हमारे बहुत से सैनिक मारे गए, हम युद्ध भी हारे, हमारी बहुत सी जमीन भी चाइना ने, जैसे अक्साई चीन कहा जाता है, तो अक्साई चीन कहा जाता है, उस अक्साई चीन को भी छीन लिया, लेकिन हमने दलाई लामा आज तक नहीं दिया। दलाई लामा हिमाचल प्रदेश में आ गया। ये बौद्ध धर्म को मानता था, बौद्धों के उपदेशों को देता था। देखते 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 इसकी पॉपुलैरिटी इतनी बढ़ती गई, इसके इतने फॉलोअर्स बढ़ गए, इतने फॉलोअर्स बढ़ गए कि आज अगर आप धर्मशाला गए और जाकर कह देना हम दलाई लामा के शिष्य हैं, लोग तुम्हें आंखों पर अपनी पलकों पर रख लेंगे। भगवान मानते हैं दलाई लामा को, खुद अपने आप में सरकार बन चुका है, जो आदेश दे दे वहां के लोग गवर्नमेंट की बात नहीं मानते, सेंट्रल गवर्नमेंट की बात नहीं मानते, लेकिन किसकी बात मानते हैं? दलाई लामा की। खुद अपने आप में सरकार है, खुद स्वतंत्र है, लेकिन देश नहीं बना पाया। क्या नहीं बना पाया? उसके पास उसकी जनसंख्या है, ये पूरी जनसंख्या उसी की है वहां पर, लेकिन देश ना बना पाया। क्यों? क्यों नहीं बना पाया? उसके पास वो क्या है? स्वतंत्र। उसके पास क्या है? सरकार। वो खुद सरकार है अपने आप में, जो निर्णय दे दे लोग मानते हैं। उसके पास क्या है? जनसंख्या। लेकिन उसके पास क्या नहीं है? क्या नहीं है? वो जमीन किसकी है? भारत की। इसीलिए वो कोई देश नहीं बना पाया। आज दुनिया में कोई औपनिवेशिक देश है तो वो तिब्बत है। तिब्बत में आज क्या है? तिब्बत में भूभाग है, तिब्बत में जनसंख्या है, और तिब्बत में क्या है? नहीं है सरकार। क्या नहीं है? सरकार किसकी है यहां पर? चाइना की। तो दुनिया का एकमात्र ऐसा देश कौन सा है जो औपनिवेशिक देश है? तो आप आंसर क्या करेंगे? तिब्बत। अब समझ गए राज्य क्या है, कितने भाग होते हैं, कितने होते हैं, और एक भी हटा। क्लियर? चलिए, ये तो हो गया तुम्हारा राज्य। अब राज्य से आगे देखते हैं। राज्य के बाद मैंने तुम्हें एक नाम और बोला था, जिस राज्य का नाम क्या था? व्यवस्था। क्या नाम बोला था? बोलो जरा, क्या नाम बोला था? व्यवस्था। एक नाम आया राज्य और एक नाम क्या आया? व्यवस्था।
दुनिया में आप किसी भी देश में जाइए, दुनिया में दो प्रकार के ही देश होते हैं। आपसे कोई भी पूछ ले कि दुनिया में भैया कितने प्रकार के देश हैं, आपका आंसर क्या होगा? दो। कितने प्रकार के हैं? दुनिया में देश सिर्फ दो प्रकार के होते हैं। एक देश, ध्यान से सुनिएगा, एक देश जहां लोकतंत्र है, जहां पर क्या है? डेमोक्रेसी। एक देश जहां पर राजतंत्र है। इन देखो, पहली शुरुआती क्लासेस में पॉलिटी का मतलब ये नहीं होता कि मैं आते आते तुम्हें प्रियम्बल्स पढ़ा दूं और प्रस्तावना पढ़ा दूं, फिर मैं पार्ट वन पढ़ा दूं, फिर मैं आर्टिकल वन पढ़ा दूं और धीरे धीरे पूरे आर्टिकल काम खत्म करके हो गया। पहले पॉलिटी को समझो, पॉलिटी क्या है। आज वो जमाना नहीं। और तुम्हें क्या लग रहा है कि अब की बार पेपर जैसा आया था वैसा ही आएगा? तुम भूल जाना इस बात को, इस बात को देख लेना। मुझे पता है अब की बार जो पेपर आया था वो किसी काम, और जीएस का तो कोई मतलब ही नहीं था। दो एक आध क्वेश्चन थे जो थोड़े से करंट अफेयर्स को सोचने पर मजबूर कर रहे थे, लेकिन उसके अलावा उस पेपर में कुछ नहीं था। और ये उत्तर प्रदेश के इतिहास में पहली बार ये हुआ है। UP Police को मैं अच्छे से जानता हूं, 2014-15 से मैंने पॉलिटी को, इसको उत्तर प्रदेश को अच्छे से जाना है और 2015 से ही मैं जीएस पढ़ा रहा हूं। आज तक इतना आसान पेपर आया नहीं कभी भी। आप सोचकर देखिए, जिस दिन 17 तारीख का, 18 तारीख की फर्स्ट मीटिंग का पेपर था, हम यहाँ एनालिसिस करा रहे थे, मैं और वसीम सर इधर खड़े थे, मैं इधर खड़ा था, वो वीडियो भी पड़ी और आप उसे देख भी सकते हो। हम पढ़ा रहे थे, एक क्वेश्चन आया ऐसे करके आया, बताइए ऑपरेशन अजय किससे, नहीं ऑपरेशन गंगा किससे संबंधित है, ऐसे करके आया। उन्होंने ऑपरेशन गंगा पर वसीम सर ने आंसर लगाया ऑपरेशन गंगा इससे संबंधित है। मैंने कहा आगे याद रखना, हो सकता है अगली बार पूछ ले ऑपरेशन अजय किससे संबंधित है। मैंने बोला था उसको देखना ऑपरेशन अजय किससे संबंधित है। अगली मीटिंग में वो पेपर में आया कि ऑपरेशन अजय किससे संबंधित है। ये अठारह की सुबह में आया था, वो अठारह की सेकंड में आ गया, किससे संबंध। मैंने कहा इतना आसान भी कोई पेपर में आ सकता है। हम नोटबंदी की बात कर रहे हैं, पहले पेपर में फर्स्ट मीटिंग में नोटबंदी के बारे में बता रहे हैं, सेकंड में वो सेम की सेम हूबहू आ रही है। इतना आसान पेपर तो कभी नहीं आता। इतना आसान आ सकता है कि नोटबंदी के दौरान कितने कितने रुपए के नोट बंद किए गए। फिर तो भैया जीएस का कोई महत्व ही नहीं रहा। संविधान दिवस कैसे आता है, मेरी बात समझ पा रहे हैं नहीं समझ पा रहे हैं मैं क्या कह रहा हूं? लेकिन क्यों ये पहली बार इस साउथ इंडिया की कंपनी ने एग्जाम कराया था, समझा? ये पेपर उन्होंने बनाया था तो उन्होंने लगा कि ऐसा पेपर सही रहेगा। लेकिन अब की बार क्योंकि वो तो एग्जाम कंडक्ट कराएगी नहीं वो, और दोबारा से वही कंपनियां लौट कर आई, तो आप देख लेना 2018-19 का पेपर हालात खराब कर देगा तुम्हारे।
सही बता रहे हैं हम तुम्हें, कंक्लूजन के क्वेश्चंस हैं उसमें। तो इसलिए तैयारी जब ऐसा आएगा तो ऐसी तो हमारी कोई दिक्कत है ही नहीं, और बड़ा आएगा तो फिर हम बड़े के लिए तैयार रहेंगे। तो मेरी बात समझो, ये पहली दो तीन क्लासेस जो होंगी वो पॉलिटी को समझने के लिए हैं, बहुत बारीकी से कि पॉलिटी का मतलब क्या है। अगर तुमसे दुनिया में कोई पूछे कि लोग देश कितने प्रकार के होते हैं तो आंसर क्या होगा? कितने प्रकार के? एक ऐसा देश जहां लोकतंत्र और एक ऐसा देश जहां, इस लोकतंत्र को ध्यान से सुनिए, एक शब्द बोलते हैं गणतंत्र। क्या बोलते हैं? एक शब्द आता है जिसे हम बोलते हैं प्रजातंत्र। क्या बोलते हैं? प्रजातंत्र। यहां नाम क्या दे रखा है? राजतंत्र। और इसी का दूसरा नाम आता है बेटा वंशानुगत। फिर आपसे क्वेश्चन आ गया, लोकतंत्र का शाब्दिक अर्थ क्या है, राजतंत्र का शाब्दिक अर्थ क्या है? ऐसा क्वेश्चन तुम्हारे सामने पूछ लिया गया, क्या करोगे रे आंसर? बहुत सिंपल है, कुछ नहीं है इसमें, नाम में छिपा है। देखो, राज, राज को राज पढ़ो ही मत, कौन सा तुम पर लिखवा रहा है वहां, टिकी तो लगानी है, क्या आपकी एक्यूरेसी देख रहा है राइटिंग की? राज मत पढ़ो, राज नहीं राजा, राज नहीं। और तंत्र का मतलब सिस्टम, राजा के द्वारा बनाया गया सिस्टम क्या है? राजतंत्र। कर लेंगे। वंशानुगत, वंशानुगत का मतलब है मैं राजा हूं, मेरे मरने के बाद मेरा बेटा ही क्या बनेगा, यानी मेरे वंश से ही राजा बनता जाए, वो क्या कहलाता है? वंशानुगत। जहां सब कुछ राजा का हो, जहां व्यवस्थापिका, विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका, कानून बनाना है, कानून लागू करना है, न्याय देना है, ये सब किसके हाथ में हो? राजा के हाथ में हो, वो क्या कहलाता है? राजतंत्र। मेरी बात समझे नहीं समझे यहां तक? वो क्या कहलाता है? वो राजतंत्र कहलाता है। ऐसा ही तो होता था दुनिया में पहले, ऐसा ही तो होता था। हिस्ट्री पढ़ते हैं हम, गुप्त वंश पढ़ते हैं, गुप्त, गुप्त वंश का संस्थापक श्रीगुप्त। श्रीगुप्त मरा के उसका बेटा घटोत्कच बन गया, घटोत्कच मरा के उसका छोटा बेटा, उसका बेटा चंद्रगुप्त प्रथम बन गया। चंद्रगुप्त प्रथम बनने के बाद उसका बेटा आया समुद्रगुप्त, समुद्रगुप्त के बाद चंद्रगुप्त द्वितीय, उसके बाद कुमारगुप्त, स्कंदगुप्त, भानुगुप्त, विष्णुगुप्त, गुप्त ही गुप्त। वो राजा का शासन चला रहा है, वो राजतंत्र है। लोकतंत्र, इसे लोक मत पढ़ो बेटा, इसे लोग पढ़ लो, कोई रोक लेगा क्या तुम्हें? स्वतंत्र हो तुम भी, सुकरात की तरह नहीं हो। लोग पढ़ो, इसे क्या पढ़ो? लोग, लोक नहीं। और तंत्र का मतलब सिस्टम। किसका सिस्टम? किसका सिस्टम? मेरी बात समझ रहे हैं तुम? किसका सिस्टम? लोगों का। गढ़ संस्कृत का शब्द है तत्सम। गढ़ का मतलब भी होता है लोग, गढ़ का मतलब भी क्या होता है? और तंत्र का मतलब सिस्टम है भाई। किसका सिस्टम? प्रजा में भी तो कौन रहते हैं? प्रजा में कौन रहते हैं? और तंत्र का मतलब छोड़ो रे, अंग्रेजी में बोलते हैं डेमोक्रेसी। क्या बोलते हैं? और डेमो प्लस डेमो का मतलब होता है जनता, और जनता में भी रहते हैं, और क्रेसी का मतलब है तंत्र, और तंत्र का मतलब सिस्टम। एक ऐसा देश जहाँ का सिस्टम किसके द्वारा बनाया गया हो? लोगों के द्वारा, वही क्या है? लोकतंत्र। अमेरिका के एक बहुत अच्छे राष्ट्रपति थे जिनका नाम।